Hello friend, welcome to Knowledge IQ Abhishek. आप सभी का स्वागत है नॉलेज IQ Abhishek की लेटेस्ट अपडेट के अंदर। आज की हमारी वीडियो होने वाली है इसरो से रिलेटेड, जिसके अंदर आपकी BTech DIPLOMA वालों के लिए और ITI वालों के लिए यहाँ पर रिक्वायरमेंट आया हुआ है, जिसके रिगार्डिंग यहाँ पर ये वीडियो है। इसमें हम आपको बताएंगे क्या-क्या इसकी इंपॉर्टेंट, अ, क्वालिफिकेशंस हैं, क्या इसमें फ़ीस स्ट्रक्चर रह सकता है और इसके अंदर क्या किस तरीके का आपका जो है पैटर्न्स वगैरह रहता है। तो ये वीडियो को हम फटाफट स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है हमें कवर करना है। तो यहाँ पे देखिए, इसके अंदर आपकी जो पोस्ट रहेगी इसमें आपका मेडिकल ऑफिसर, साइंटिस्ट, इंजीनियर और टेक्निकल असिस्टेंट और यहाँ पे साइंटिफिक असिस्टेंट और आपका ड्राफ्टमैन बी और टेक्नीशियन बी की यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है, जिसके अंदर आपका साइंटिफिक असिस्टेंट और टेक्निकल असिस्टेंट में DIPLOMA और आपका साइंटिस्ट के अंदर BTECH की डिग्री आपके पास होना कंपलसरी है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट, तो देखिए अब यहाँ पे मेडिकल की वैकेंसी है, तो आपको मैं इंपॉर्टेंट जो मेरा चैनल है जिसमें मैं टेक्निकल की वैकेंसीज के बारे में डिस्कस करता हूँ तो उसी पे हम लोग जाएंगे, बाकी अदर को नहीं देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम आते हैं सीधे सीधे यहाँ पे, यहाँ देखिए आपका स्ट्रक्चरल डिज़ाइन के अंदर, यहाँ पे स्ट्रक्चरल डिज़ाइन के अंदर यहाँ पे जिसके अंदर आपका सिविल में आपका जो है डिग्री होनी चाहिए और M tech in M E M tech यहाँ पर होना चाहिए सिविल के अंदर। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। रिटन टेस्ट और इंटरव्यू यहाँ पे आपका होगा, जिसके बेसिस पे आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। अब यहाँ देखिए इसी तरीके से आपका इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए आपके पास BTECH आपके पास इंस्ट्रूमेंटेशन में है या फिर एम टेक है, तो इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, सेफ्टी रिलायबिलिटी इंजीनियरिंग के अंदर आपके पास देखिए यहाँ पर दे रखा है, किसी भी विषय में बी BTECH आपके पास है तो यहाँ पर आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आपका रिटर्न और मेडिकल के बेस पे यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। अब industrial production, industrial management, industrial engineering, तो इसमें आपके पास जो है, अ, बी BTECH होना चाहिए आपके पास इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में एम ई एम टेक ये अगर है तो इसमें आप लोग बी BTECH भी है तो इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं आगे सेफ्टी इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में आपके पास इसके अंदर भी आपके पास बी BTECH या एम टेक होना चाहिए, बी BTECH है तो भी इसमें अप्लाई आप लोग कर सकते हैं। बात करते हैं थर्मल इंजीनियरिंग की, तो आपके पास इसके अंदर आपका पास देख सकते हैं एम ई एम टेक या बी BTECH आपका थर्मल इंजीनियरिंग के अंदर है तो इसमें आप लोग बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं आगे की पोस्टों पे, जिसमें आपका यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट जो कि DIPLOMA लेवल की पोस्ट है, इसमें आप लोग बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं मैकेनिकल की, तो 12 सीटें यहाँ पे, टोटल 13 सीटें यहाँ पे मैकेनिकल की हैं, जिसमें DIPLOMA मैकेनिकल आपका है और इसमें आपका रिटन टेस्ट और Skill Test के बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन कर लिया जाएगा। अगर बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की, तो सेम आपकी इसमें टोटल 11 पोस्ट हैं, रिटन टेस्ट और आपका Skill Test के बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। इसी तरीके से इलेक्ट्रिकल और फोटोग्राफी और माइक्रोबायोलॉजी, इन सब में अगर आपके पास जो है DIPLOMA है और तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे टेक्नीशियन भी, जिसमें ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें देखिए फिटर की यहाँ पे सीट है, ITI है तो अप्लाई कर सकते हैं। फिटर के बाद electronic mechanic, AC refrigeration, welder, machinist, electrical turner, grinder, इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर जो आपका ड्राफ्टमैन भी है, ये भी आपका एक तरीके से कह सकते हैं आपका आईटीआई लेवल की पोस्ट है, जिसके अंदर ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की नौ सीटें हैं। सेम वही रिटर्न और स्किल होगा आपका और यहाँ पे आपका हो जाएगा। आगे बात करते हैं सिविल, तो सिविल में आपके पास यहाँ पर रहना चाहिए आईटीआई वगैरह, तो इसमें अप्लाई आप लोग कर सकते हैं। इस तरीके से असिस्टेंट राज्यसभा ये जो है अलग पोस्ट है, इसके बारे में नहीं बात करेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर हम बात करते हैं यहाँ पर आपका इसका बेसिक सैलरी वगैरह क्या रहेगी, तो हम बेसिकली यहाँ पे आपका दो पोस्टों का दिखा देता हूँ कि आपका कितना रहेगा। अगर आप साइंटिस्ट की पोस्ट पर अप्लाई करेंगे तो आपका बेसिक जो है आपका सातवें वेतन लेवल टेन की पोस्ट रहेगी, जिसमें छप्पन हज़ार सौ रुपये से आपका बेसिक स्टार्ट होगा, जिसके ऊपर सारी चीज़ें आपकी कैलकुलेट की जाएंगी। इसी तरीके से बात करते हैं साइंटिफिक असिस्टेंट, जिसमें आपका लेवल सेवन का आपका ग्रेड पे रहेगा, जिसमें आपका चवालीस हज़ार नौ सौ का बेसिक रहेगा, उसी के ऊपर सारी चीज़ें आपकी कैलकुलेट होकर एक अच्छी खासी इन हैंड सैलरी आपकी बन जाएगी। टेक्नीशियन भी, जिसमें आपकी DIPLOMA ITI की पोस्ट है, इसमें आपका बेसिक रहेगा, लेवल थ्री की पोस्ट रहेगी, इक्कीस सात सौ का आपका बेसिक रहेगा, उसी के ऊपर सारी चीज़ें कैलकुलेट हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ पर आपका क्या जो है बेसिक पे रहने वाला है, क्या आपका पैसे रहने वाले हैं। तो इस तरीके से आपका लेवल के हिसाब से पोस्ट रहेगा, जिस पे आपका सारी चीज़ें कैलकुलेट की जाएंगी। एज लिमिट मैंने आपको लगभग बताई थी, एज लिमिट आपका जो है यहाँ पे देखिए, अगर आपको एज लिमिट में छूट चाहिए तो आपके पास एससी या एसटी या ओबीसी का है तो आपको तीन साल और पाँच साल का यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पे आपकी फ़ीस सात सौ पचास रुपये आपकी फ़ीस रहने वाली है और कुछ पोस्टों के लिए आपकी सात सौ पचास की जगह पाँच सौ की रहेगी, जिसमें सात सौ पचास में से पाँच सौ आपका रिफ़ंड हो जाएगा और पाँच सौ वाले जो फ़ीस है उसमें आपका चार सौ रुपये बाद में रिफ़ंड कर दिया जाएगा। इस तरीके से आगे बढ़ते हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं इस चीज़ को भी आप लोग देख सकते हैं। तो वो आपका फ़ोटो, आपका साइज़ दे रखा है, इस चीज़ को देख लें, फ़ोटो का कलर वगैरह भी आप लोग इसमें चेक कर लें। और साथ साथ आपका जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे कि आपका E W S, O B C या इनकम एसेट्स वगैरह, ये आपको अपलोड करना है। एस सी एस टी वगैरह का सर्टिफिकेट भी अपलोड यहाँ पे करना रहेगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपका सब कुछ मैंने बता दिया, आपका कैसे सिलेक्शन होगा, तो इसके बारे में पता ही लग गया होगा। अगर आप साइंटिस्ट की पोस्ट में हैं तो आपका इंटरव्यू और रिटर्न के बेसिस पे होगा, DIPLOMA की पोस्ट में तो टेक Skill Test और रिटर्न के बेसिस पे होगा, और सेम ITI में भी फॉलो किया जाएगा। वन रेशियो फाइव यानी अगर तेरह सीटें हैं तो पैंसठ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, दस सीटें हैं तो पचास कैंडिडेट को Skill Test के लिए या इंटरव्यू के लिए यहाँ पे बुलाया जाएगा। क्वेश्चन का पेपर भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए आपका कुछ तरीके का यहाँ पे पेपर आएगा। अगर हम साइंटिस्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पर टोटल जो है पिचहत्तर मिनट का यहाँ पे पेपर होगा, जिसमें साठ मार्क्स का यहाँ पे जो है one by one third negative marking भी यहाँ पे दी जाएगी। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे जो कि सिक्सटी होंगे, और इसके अंदर आपका जो है दो पार्ट में होगा, पार्ट ए और पार्ट बी, जिसका अंदर पार्ट बी होगा थर्टी मिनट्स का होगा और पहला पार्ट ए होगा सेवेंटी फाइव मिनट्स का यहाँ पे जो है आपका दिया जाएगा। अब यहाँ देखिए आपका बात करते हैं पार्ट ए में आपका जो क्वेश्चंस आएंगे सिक्सटी क्वेश्चंस वो सारे आपके टेक्निकल के होंगे, और जो थर्टी क्वेश्चंस आएंगे पार्ट बी में वो आपके नॉन टेक्निकल के यहाँ पे क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो इस तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा। सेवेंटी थर्टी सिक्सटी थर्टी यानी नब्बे क्वेश्चन आपको जो है दिए जाएँगे। अब आपका बात करूँ तीस का जो आपका क्वेश्चन रहेंगे उसमें आपका देखिए reasoning, logical reasoning, abstract reasoning, ये सारी चीज़ें पूछी जाएँगी। अब आया यहाँ पे आपका जो पार्ट सी, जिसके अंदर आपका जो है कह सकते हैं इसमें आपका देखिए जो है टोटल बीस मार्क्स का होगा, जिसके अंदर इसमें दे रखा है technical question relevant to main specialisation discipline notified in the advertisement only. जो भी एडवर्टाइजमेंट के अंदर क्वेश्चंस को वहाँ पे बताया गया है वो आपके यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव में होंगे, ध्यान रखना, इसमें आपको लिखना पड़ेगा। तो ये आपका जो है सिक्सटी, थर्टी और ट्वेंटी, यानी सिक्सटी और थर्टी आपका हो गया, नाइन्टी और ट्वेंटी, वन टेन आपके क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें आपका पार्ट सी रहेगा वो आपका जो है रिटर्न में रहेगा, यानी आपको लिख के आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे सौ अंक का यहाँ पे टोटल मार्क्स आ जाएँगे आपके हंड्रेड। तो इस तरीके से यहाँ पर आपका पेपर जो है डिवाइड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें देखिए पासिंग क्राइटेरिया आपको दे रखा है, आपको यहाँ पर क्या पासिंग क्राइटेरिया है इसमें भी आपको दे रखा है। देखिए रिटन टेस्ट में पचास परसेंट हर पार्ट में आपका होना ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि किसी एक पार्ट में भी आपके पचास परसेंट से कम रहेंगे तो आप यहाँ पे बाहर हो जाएँगे, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आपका fifty out of hundred marks तो आपके हर पेपर को मिला के होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि केवल एक में आपके ज़्यादा आते हैं और बाकी पचास से कम आते हैं तो आप बाहर हो जाएँगे। सेम अगर हम बात करते हैं यहाँ पे जो एम टेक भर्ती आधारित है, इसमें भी आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स आपका मिनिमम होना चाहिए। और बात करते हैं हम यहाँ पे जो आपका जो है असिस्टेंट कैटेगरी साइंटिफिक या टेक्निकल असिस्टेंट और DIPLOMA लोगों की पोस्ट है, इसके भी देख लेते हैं। इसमें आपका नब्बे मिनट में अस्सी एम सी क्यू रहेंगे, यानी नाइन्टी मिनट में आपके एटी एम सी क्यूज़ यहाँ पे रहने वाले हैं, जो कि आपका देखिए इसमें दे रखा है इसके बारे में, जो कि केवल योग्यता हंड्रेड के आयोजित हंड्रेड अंकों के आयोजित की जाएगी। क्वालिफाइंग नेचर होते will be conducted for hundred marks. तो नाइन्टी मिनट में अस्सी एम सी क्यूज़ होंगे जो कि आपके सौ मार्क्स के यहाँ पे होंगे और वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। अगर हम पास पास क्राइटेरिया की बात करें तो कम से कम आपको यहाँ पर अस्सी में से बत्तीस का आपका पासिंग रखा गया है और Skill Test में फिफ्टी आउट ऑफ हंड्रेड आपके यहाँ पे होने चाहिए। अब यहाँ पे आपका जो पेपर होगा प्योरली टेक्निकल होगा, तो जो भी DIPLOMA वाले हैं उनके लिए यहाँ पे टोटली टेक्निकल पेपर होने वाला है, नॉन टेक नहीं आएगी, नॉन टेक केवल आपका साइंटिस्ट के पेपर में यहाँ पे आने वाली है। इस तरीके से आपका Skill Test में जो है, इसके Skill Test की मैं अलग से वीडियो बना दूँगा कि Skill Test आपका किस टाइप का होगा, Skill Test का किस टाइप से उसे पास किया जाता है, इसके ऊपर मैं आपको एक वीडियो बना दूँगा ताकि आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए असिस्टेंट राज्यसभा के बारे में बात नहीं करूँगा। अब आगे देखिए जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अब यहाँ पे देखिए एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो जो जो बड़े बड़े स्टेट में बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ सब जगह आपका सेंटर रहने वाला है। जो जो बड़े बड़े स्टेट के बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट हैं तो उसको आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको लगभग लगभग सभी मेन मेन जगह यहाँ पे सेंटर देखने को मिल जाएगा। और आगे देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर इसमें जो है, और देखिए आपको ऑनलाइन ही इसमें जो है पूरा फॉर्म को फिल कर देना है, जिसका link मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह भी यहाँ पे आपको मिलेगा जो भी Skill Test के लिए जाएँगे कैंडिडेट्स उनके लिए, तो वो बात की चीज़ है, पहले आप लोग को रिटर्न क्वालिफाइड करना है और सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको अच्छे से जो है सबमिट कर देना है। तो पेपर पैटर्न भी समझ में आ गया होगा और किस टाइप का आपको यहाँ पे जो है रहने वाला है वो भी चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी।
और देखिए क्लोजिंग डेट है आपकी नौ दस दो हज़ार चौबीस यहाँ पे क्लोजिंग डेट है, जो कि अभी यहाँ पर एक्सटेंड कर दी गई है, जो कि अभी आपका एक्सटेंड करके यहाँ पर जो है आपका चौबीस तारीख यहाँ पे क्लोजिंग डेट यहाँ पे कर दी गई है। तो इस चीज़ को आप लोग को ध्यान रखना है। तो इस तरीके से यहाँ पे नोटिफिकेशन है, जो कि मैंने आपको पूरा बता दिया आपको कैसे करके अप्लाई करना है। और जो है ये फॉर्म की जो है डेट एक्सटेंड हो चुकी है, तो इस चीज़ को आपको देके जल्दी जल्दी अपना फॉर्म को अप्लाई कर देना, जिसने भी अभी ये फॉर्म को अप्लाई नहीं करता। तो आशा करता हूँ अगर कोई डाउट है, कुछ पूछना है आपको कैसे पैटर्न रहेगा कुछ भी, तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी जो है अगर कोई भी तरीके की परेशानी है तो Telegram group knowledge I Q भी ज्वाइन करिए, जहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। आशा करता हूँ वीडियो पसंद है, वीडियो को शेयर करें। मैं अभिषेक आपके साथ फिर मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video, thank you so much.